भारतीय कुश्ती संघ के अध्यक्ष बृजभूषण सिंह के खिलाफ पहलवानों का धरना जंतर मंतर पर पांचवें दिन भी जारी है। पहलवानों के इस प्रदर्शन को लेकर भारतीय ओलंपिक संघ की अध्यक्ष पीटी उषा ने कहा,
वो लोग पहले थोड़ा तो डिसिप्लिन तो होना चाहिए, है ना? तो they should come to us earlier if they have a real problem. Instead of coming to us, they are gone straight away to street, ना? It is not good for the sports.
इस बीच बजरंग पुनिया ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से पीएम मोदी के संग लगी फोटो को हटा दिया है। वहीं हरियाणा कुश्ती संघ के महासचिव राकेश ने कहा कि विनेश और साक्षी के साथ कुछ भी गलत नहीं हुआ। फोगाट परिवार कुश्ती संघ पर कब्जा करना चाहता है। इसके अलावा उन्होंने कांग्रेस नेताओं पर पहलवानों को भड़काने का आरोप लगाया। इससे पहले सेक्सुअल हैरेसमेंट के आरोपों में घिरे बृजभूषण ने एक कविता पोस्ट की।
जिस दिन जीवन की लाचारी मुझ पर तरस दिखाएगी, उस दिन जीवन से मृत्यु कहीं बढ़ जाएगी। जिस दिन मैं महसूस करूंगा मैं लाचार हूं, मैं बेचारा हूं, ऐसी जिंदगी जीना मैं पसंद नहीं करूंगा और चाहूंगा ऐसी जिंदगी जीने के पहले कि मृत्यु मेरे करीब आ जाए।
इधर पहलवानों के समर्थन में हरियाणा और पश्चिमी यूपी की खाप पंचायतें दिल्ली के जंतर मंतर पहुंच गई हैं। ओलंपियन विनेश फोगाट, साक्षी मलिक और बजरंग पुनिया ने खापों से साथ देने की अपील की थी। वहीं किसान नेता राकेश टिकैत के अलावा उत्तर भारत की सबसे बड़ी खाप पंचायत पालम तीन सौ साठ के प्रधान चौधरी सुरेंद्र सोलंकी समेत हरियाणा की तमाम खापें पहलवानों के हक में आ चुकी हैं। ओलंपियन विनेश फोगाट आरोप लगा चुकी हैं कि W F I अध्यक्ष बृजभूषण सिंह ने पिछले दस बारह सालों में एक हजार से ज्यादा महिला पहलवानों का शोषण किया। इसके अलावा सात महिला रेसलर्स की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट अट्ठाईस अप्रैल को सुनवाई करेगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, पहलवानों ने याचिका में यौन उत्पीड़न के गंभीर आरोप लगाए हैं, इन पर विचार किए जाने की जरूरत है। छब्बीस अप्रैल को इसी मामले में एफ I R दर्ज न करने पर सुप्रीम कोर्ट से जारी नोटिस का दिल्ली पुलिस ने जवाब दाखिल किया। इसमें कहा गया कि पुलिस केस दर्ज करने से पहले जांच कर रही है। Bureau report, Dainik Bhaskar.